नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। आज हम B.Ed प्रथम वर्ष सेकंड सेमेस्टर में तृतीय प्रश्न पत्र सामाजिक विज्ञान social science pedagogy first में अति लघु उत्तरीय प्रश्न very short answer type question के बारे में अध्ययन करेंगे। चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। आपके सामने है पहला प्रश्न, वैयक्तिक दृष्टि से सामाजिक अध्ययन का महत्व बताइए। उत्तर है, वैयक्तिक दृष्टि से सामाजिक अध्ययन द्वारा व्यक्ति में विभिन्न सामाजिक गुणों का विकास किया जाता है। सहयोग, सहकारिता, सहिष्णुता, निष्पक्षता आदि ये गुण सामाजिक चरित्र के निर्माण में आधार का कार्य करते हैं। देखिए दोस्तों, सामाजिक अध्ययन का क्या महत्व है। सामाजिक अध्ययन के द्वारा ही व्यक्ति में निहित सामाजिक गुणों का विकास किया जाता है, जैसे सहयोग, प्रेम, सद्भाव, सहकारिता, सहिष्णुता, निष्पक्षता, ये सभी आदि सामाजिक नैतिक चरित्र के निर्माण में आधार का कार्य करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, अध्ययन अध्यापन की प्रक्रिया में शिक्षण विधि का क्या महत्व है। उत्तर है, अध्ययन अध्यापन की प्रक्रिया में विषय वस्तु के साथ साथ शिक्षण विधियों का भी बहुत महत्व है, क्योंकि यदि शिक्षण कार्य करते समय सही विधि नहीं अपनाई जाती तो शिक्षार्थी ठीक प्रकार से नहीं सीख सकता है। देखिए दोस्तों, जो शिक्षक होता है शिक्षण कार्य करते समय विषय वस्तु के साथ साथ वह विभिन्न शिक्षण विधियों का उपयोग करता है, जैसे आगमनात्मक शिक्षण विधि, निगमनात्मक शिक्षण विधि, सरल से कठिन की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, ये सभी शिक्षण विधियां हैं। यदि इसका प्रयोग शिक्षक सही ढंग से नहीं करेगा तो छात्र ठीक प्रकार से नहीं सीख पाएंगे। अगला प्रश्न है आपके सामने, शिक्षण विधियों की विशेषताएं बताइए। उत्तर है, एक अच्छी शिक्षण विधि उसे ही कहा जा सकता है जो न केवल शिक्षार्थी के मानसिक विकास में सहायक हो, बल्कि शारीरिक, नैतिक, संवेगात्मक विकास भी करे, ताकि शिक्षार्थी का व्यक्तित्व अच्छा बन सके। देखिए दोस्तों, जो अच्छी शिक्षण विधि होती है उसका मूल उद्देश्य होता है सिर्फ व्यक्ति के मानसिक विकास का डेवलप करना नहीं होता है, बल्कि उसका फिजिकल डेवलपमेंट हो, नैतिकता का विकास हो, संवेग उसके कम हो, ताकि शिक्षार्थी का व्यक्तित्व भी निखर सके। अगला प्रश्न है आपके सामने, सामाजिक विज्ञान या अध्ययन शिक्षण की प्रमुख विधियां क्या हैं। उत्तर है, अध्ययन की सुविधा के लिए सामाजिक अध्ययन शिक्षण विधियों को निम्नलिखित प्रकार से बांटा जा सकता है। पहला है परंपरागत विधि। परंपरागत का मतलब होता है दोस्तों जो पुरानी पीढ़ी से, पुरानी ढर्रों से होते हुए आज तक चली आ रही है। जैसे कि हम नहीं कहते कि हमारे घर की एक परंपरा हो चुकी है, यह हमारे घर से पहले ही चला आ रहा है। तो दोस्तों देखिए, परंपरागत विधि ये विधियां हैं जिनका प्रयोग प्राचीन काल से होता आया है। इसमें दो विधियां सम्मिलित हैं। प्राचीन काल से, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो विधि पहले से चली आ रही है उसे परंपरागत विधि कहते हैं। जैसे पाठ्यपुस्तक विधि, यानी कि पाठ्य पुस्तकों के सहारे पढ़ना, व्याख्यान या भाषण विधा। दूसरा पॉइंट है आधुनिक विधि, जो वर्तमान मेथड है, वर्तमान विधि है।
मॉडर्न मेथड क्या है। इन विधियों का प्रयोग मनोविज्ञान के क्षेत्र में हुई खोजों के बाद हुआ है। अगला प्रश्न आपके सामने, पाठ्य पुस्तक विधि क्या है? उत्तर है, पाठ्य पुस्तक विधि सबसे अधिक प्रचलित विधि है। यह विधि पाठ्य पुस्तकों के आधार पर मानती है, जैसे कोई अन्य विधि किसी समस्या या योजना के आधार मानकर चलती है। इस विधि का प्रयोग भाषा शिक्षण में किया जाता है। देखिए दोस्तों, जो पाठ्य पुस्तक विधि होती है पाठ्यक्रम पर आधारित होती है। अगला प्रश्न आपके सामने, पाठ्य पुस्तक विधि के लाभ बताइए। उत्तर है, पाठ्य पुस्तक विधि के लाभ निम्नलिखित हैं। पहला है, इस विधि द्वारा शिक्षक निर्दिष्ट कार्य को पूरा करने में समर्थ होता है, यानी कि पाठ्यक्रम पहले तैयार होता है तो शिक्षक सिर्फ पाठ्यक्रम को ही बालक को पढ़ाता है। दूसरा पॉइंट है, अध्यापक को विषय सामग्री संबंधी तैयारी नहीं करनी पड़ती है। तीसरा पॉइंट है, इस विधि के प्रयोग से भौगोलिक, ऐतिहासिक, सामाजिक, राजनैतिक, भौगोलिक संकेतों आदि को कंठस्थ किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, पाठ्यपुस्तक के माध्यम से सभी को कंठस्थ किया जा सकता है, याद किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, पाठ्यपुस्तक विधि के दोष बताइए। तो दोस्तों उत्तर है, पाठ्यपुस्तक विधि के दोष निम्नलिखित हैं। पहला दोष है, इसके अत्यधिक प्रयोग से शिक्षण प्रक्रिया का उद्देश्य पूरा नहीं होता है, क्योंकि बालक को सिर्फ एक ही पुस्तक पर डिपेंड कर देता है। दूसरा पॉइंट है, पाठ्य पुस्तक में भूले रहने की संभावना अधिक रहती है, क्योंकि जो बालक होता है वह सिर्फ एक ही कार्य करता रहता है, जिससे विस्मरण की क्षमता बढ़ जाती है। तीसरा पॉइंट है, पाठ्य पुस्तक के प्रयोग से जहां स्मरण शक्ति का विकास अधिक होता है, वहीं अन्य पक्षों का विकास नहीं हो पाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, निरीक्षण विधि का महत्व बताइए। उत्तर है, यह विधि सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत भूगोल शिक्षण में महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें बालक किसी वस्तु, स्थान या व्यक्ति को देखकर ही उसके बारे में ज्ञान प्राप्त करता है। यह विधि देखकर सीखना नामक सिद्धांत पर आधारित है। सामाजिक शिक्षण की यह विधि सभी स्तरों में काम में लाई जा सकती है। देखिए दोस्तों, निरीक्षण विधि क्या होती है। निरीक्षण विधि में जो व्यक्ति होता है, जो बालक होता है, जो विद्यार्थी होता है, वह किसी स्थान पर जाकर उस वस्तु के बारे में प्रत्यक्ष अनुभव करके वह सीखता है। जैसे कि हमें ताजमहल के बारे में बताना है तो हम आगरा चले गए, ताजमहल को देख लिए, ताजमहल का निरीक्षण कर लिए, उसमें कैसी ईंटों का प्रयोग हुआ है, कौन से चूनों का प्रयोग हुआ है, कौन से टाइल्स लगे हैं, वहाँ पर क्या-क्या दिखाई दे रहा है। तो यह क्या है, यह निरीक्षण विधि, यानी कि ताजमहल के बारे में हमें प्रत्यक्ष जानकारी प्राप्त हो गया, हमने सामने से देखा, हमने सामने से निरीक्षण किया, तो इसे निरीक्षण विधि कहते हैं।
अगला प्रश्न है आपके सामने, सामाजिक दृष्टि से सामाजिक अध्ययन का क्या महत्व है? उत्तर है, सामाजिक दृष्टि से सामाजिक अध्ययन का महत्व निम्नलिखित कारणों से है। पहले है, सामाजिक जीवन को उन्नत, सफल एवं समृद्ध बनाने में परम उपयोगी है। दूसरा पॉइंट है, सामाजिक अध्ययन में एकरूपता तथा दृढ़ता लाने में सहायता प्रदान करती है। दोस्तों, सामाजिक विज्ञान के माध्यम से ही हम समाज में अधिकतर घुलते मिलते हैं। तीसरा पॉइंट है, सामाजिक अध्ययन पूर्व द्वेषों एवं पूर्वाग्रहों को दूर करके व्यापक दृष्टिकोण के विकास में सहायता प्रदान करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सामाजिक विज्ञान और प्राकृतिक विज्ञान में अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, सामाजिक विज्ञान में विभिन्न विषयों का समन्वित या एकीकृत रूप में अध्ययन किया जाता है, जबकि प्राकृतिक सामाजिक विज्ञानों का अलग-अलग रूप में अध्ययन किया जाता है। देखिए दोस्तों, सामाजिक विज्ञान में विभिन्न विषयों का समन्वित या एकीकृत रूप में अध्ययन किया जाता है, जबकि जो प्राकृतिक विज्ञान होता है इसमें सामाजिक विज्ञानों का ही अलग-अलग रूप में छोटे-छोटे पार्टों में अध्ययन किया जाता है। दूसरा पॉइंट है, सामाजिक विज्ञान ज्ञान का नवीन प्रत्यय है, जबकि प्राकृतिक विज्ञान ज्ञान के विस्तृत रूप की ओर उन्मुख करता है, क्योंकि प्रत्येक सामाजिक विषय का पृथक-पृथक अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, सामाजिक अध्ययन का महत्व बताइए। उत्तर है, आज के युग में सामाजिक अध्ययन के विषय को महत्वपूर्ण माना जाता है। सामाजिक अध्ययन समीक्षात्मक चिंतन की भावना विकसित करके पूर्ण जीवन यापन में सहायता प्रदान करता है। यह सहयोगी भावना को विकसित करता है। यह समाज की प्रगति के लिए मार्ग प्रशस्त करता है। देखिए दोस्तों, सामाजिक अध्ययन के माध्यम से ही व्यक्ति के व्यवहारों का परिवर्तन करते हैं, यानी कि उसके नकारात्मकता को दूर करके उसमें सकारात्मकता का विकास करते हैं। एक दूसरे के सहयोग करना, प्रेम, सद्भावना, सहकारिता, सहिष्णुता, यह सभी क्या है, सामाजिक अध्ययन में ही इसका निर्माण होता है। अगला प्रश्न है आपके सामने, सामाजिक विज्ञान शिक्षण की आवश्यकता को समझाइए। उत्तर है, समाज का विज्ञान अर्थात सामाजिक विज्ञान एक ऐसा विषय है जो विभिन्न विषय क्षेत्रों में अपनी सामग्री प्रस्तुत करता है, परंतु वह उस सामग्री को ग्रहण करता है जो व्यक्ति को जीवन की कला सीखने में सहायक है। इसलिए सामाजिक विज्ञान को महत्वपूर्ण माना गया है। देखिए दोस्तों, सामाजिक विज्ञान का विषय क्षेत्र बहुत व्यापक है, लेकिन दोस्तों जो सामाजिक विज्ञान है वह व्यक्ति के जीवन की जीने की कला सिखाने में महत्वपूर्ण सहायक होता है। अगला प्रश्न आपके सामने, सामाजिक अध्ययन क्लब क्या है? उत्तर है, सामाजिक अध्ययन क्लब विषय वस्तु संबंधी सूचनाएं एकत्र करने, उन्हें क्रमबद्ध करने, विचार विमर्श करने की व्यवस्था बनाते हैं। सामाजिक अध्ययन सामग्री आवश्यक सामग्रियों का संग्रह, संग्रहालय का निर्माण भी क्लब का एक महत्वपूर्ण एवं उपयोगी क्रियाकलाप है। इसमें विभिन्न सामाजिक विज्ञानों से संबंधित हॉबी को प्रोत्साहित करने का प्रयास करना भी क्लब का एक महत्वपूर्ण कार्य है। देखिए दोस्तों, सामाजिक अध्ययन संबंधी जो आवश्यक सामग्रियां होती हैं, इसके लिए एक संग्रह संग्रहालय का निर्माण किया जाता है, जहां व्यक्ति जाकर शिक्षा ग्रहण कर सकता है। अगला प्रश्न है आपके सामने, इकाई परीक्षण क्या है? उत्तर है, यह विधि वर्तमान समय की महत्वपूर्ण विधि है। इस विधि में विषय वस्तु को आवश्यकता अनुसार कई इकाइयों में बांट दिया जाता है। उन इकाइयों के अनुसार ही शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का विकास किया जाता है। इस विधि में कई दिनों से लेकर कई सप्ताह तक की योजना बनानी पड़ती है। इस विधि में योजना विधि एवं समस्या विधि दोनों ही विधियों का समावेश होता है। देखिए दोस्तों, जो इकाई परीक्षण होता है, इकाई परीक्षण के माध्यम से हम पाठ योजना का निर्माण करते हैं। लेकिन दोस्तों, जब हमारा पाठ जो होता है, जो लेसन होता है, जो चैप्टर होता है, बहुत बड़ा होता है। जब बहुत बड़ा होता है तो इसी चैप्टर को हम छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर देते हैं, विभिन्न इकाइयों में विभाजित कर देते हैं, जिसके लिए जो पाठ योजना होती है वह कई सप्ताह सप्ताह तक बनानी पड़ती है, यानी कि कई सप्ताह तक आपका चैप्टर चल सकता है। इसके लिए जो योजना विधि होती है, समस्या विधि होती है, दोनों विधियों का प्रयोग हम करते हैं। अगला प्रश्न है, व्याख्या कौशल क्या है? उत्तर है, इस सलाहकार से आशय है उपयुक्त सूचना प्रणाली या कथनों को जोड़ने वाले शब्दों या कड़ियों का प्रयोग करना है। संक्षेप में, जब शिक्षक किसी तथ्य, सिद्धांत एवं संप्रत्यय के क्या, क्यों तथा कैसे को विद्यार्थी को समझाना चाहता है तो इसे समझाते समय शिक्षक जो व्यवहार करता है वही व्यवहार व्याख्या कौशल कहलाता है। देखिए दोस्तों, जब ब्रॉड पढ़ाना हो लेसन को, उसमें कब, क्या, क्यों, कैसे इत्यादि बातों को एक साथ समझाना हो तो जो शिक्षक होता है वह शिक्षण व्यवहार करता है और उसके व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वही व्यवहार व्याख्या कौशल कहलाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, अनुशीलन प्रश्न कौशल क्या है? उत्तर है, पाठ्य सामग्री को सरल तथा स्पष्ट करने में प्रश्नों का विशेष महत्व है। वर्तमान युग में भी प्रश्नों की सहायता से शिक्षक बालकों के संपर्क में आता है, उन्हें प्रेरित करता है तथा उनके मस्तिष्क को क्रियाशील करके आवश्यक ज्ञान का वितरण करता है। इस दृष्टि से शिक्षक की निपुणता बहुत कुछ प्रश्नों को पूछने की कुशलता पर निर्भर करती है। स्मरण रहे कि प्रश्न पूछने में प्रत्येक व्यक्ति निपुण नहीं होता है। इसका मात्र कारण यह है कि प्रश्न पूछना एक कला है। देखिए दोस्तों, अनुशीलन प्रश्न कौशल में प्रश्न पूछना एक कला है। जो प्रश्न होना चाहिए वह सरल स्पष्ट भाषा में होना चाहिए, सुनियोजित होना चाहिए, प्रश्न क्रमबद्ध होना चाहिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, वाद विवाद विधि से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, वाद विवाद विधि क्रियाशीलता के सिद्धांत का पालन करती है। इस विधि में शिक्षक एवं विद्यार्थी दोनों ही मिलजुल कर किसी विषय अथवा प्रश्न पर विचार विमर्श करते हैं तथा आम सहमति द्वारा किसी निर्णय पर पहुंचने का प्रयास करते हैं। देखिए दोस्तों, जो वाद विवाद विधि होती है इसमें मारपीट नहीं होता है, इसमें किसी समस्या पर विचार विमर्श होता है। शिक्षक अपना तर्क प्रस्तुत करता है, छात्र अपना तर्क प्रस्तुत करता है, दोनों में जो सर्वथा उपयुक्त होता है उसे सहमति से, आम सहमति से निर्णय पर पहुंचा जाता है और उसे सहमति प्रदान की जाती है। अगला प्रश्न आपके सामने, आगमन निगमन विधि को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, अर्थशास्त्र के शिक्षण में आगमन व निगमन विधियों का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। आगमन विधि उदाहरणों से आरंभ होती है। देखिए दोस्तों, जो आगमन विधि होती है उदाहरणों से आरंभ होती है, उदाहरणों के द्वारा ही सामान्य नियम का निर्धारण किया जाता है, जबकि जो निगमन विधि होती है आगमन विधि के विपरीत होती है। अगला प्रश्न है, एक अच्छी पाठ योजना की विशेषताएं बताइए। उत्तर है, विशेषताएं देखिए दोस्तों, सापेक्षिक कठिनाई के अनुसार पाठ्यक्रम की क्रमबद्धता होना आवश्यक है। देखिए दोस्तों, जो अच्छी पाठ्य योजना होती है उसमें क्रमबद्धता होना आवश्यक है, नहीं कि क्रमबद्ध रूप से विषय वस्तु को प्रस्तुत किया जाए। दूसरा पॉइंट है, पाठ्य वस्तु में क्रियात्मक कार्यों के लिए छात्रों को अवसर देना चाहिए। पाठ्य योजना ऐसी बनाई जाए कि छात्र उसे कुछ करके सीख सके, क्रियात्मक कार्य यानी को करके कुछ सीख सके। तीसरा पॉइंट है, पाठ्यक्रम निर्माण में सामाजिक अध्ययन शिक्षण के उद्देश्यों को ध्यान में रखना चाहिए। पाठ्यक्रम का निर्माण ऐसा हो कि उसमें सामाजिक अध्ययन का विकास हो, सामाजिक अध्ययन बालक का हो सके। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत।